गुरुजी के सत्संग के फूल कितने सुंदर लग रहे हैं ना। सजावट में अलग अलग फूल यूज़ हुए थे। मैंने तो पिंक रोजेस का कुछ बनाया है, वो आपके साथ शेयर करती हूँ। ये देखिए, ये सारे फूल मैंने जो है लेके पत्ता पत्ता कर लिए। इतनी अच्छी खुशबू है, ऐसे लग रहा है कि जैसे अरोमा थेरेपी हो गई है। ये देखिए, अब इनको हम सन ड्राई कर लेते हैं। जब भी हम कुछ भी भगवान का कार्य करते हैं तो फूल उनके सबसे ज़्यादा निकट होते हैं और उसके बाद हम उनको ऐसे ही फेंक देते हैं। सृष्टि ने कितने ज़्यादा अपने एफर्ट्स करे होते हैं इनको उगाने में और हमारे भी बहुत सारे रिसोर्सेज लगते हैं इनको अपने घर तक लाने में। तो मेरे फूल तो हो गए ड्राई दो दिन में और अब मैं इनको कर लूँगी मिक्सी। ये देखिए, मिक्सी करे और सारे फूलों का पाउडर जो इतने सारे थे सिमट के बस थोड़े से ही रह गए। ये देखिए, ये पाउडर ना ही मैंने अकेले यूज़ किया, अपने सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी दिया। और अब दो चम्मच दही में थोड़ा सा पाउडर डाला और इसको अपने फेस पे मैंने लगा लिया। और फेस के लिए हम सबको पता है रोजेस कितने अच्छे हों और वो भी ब्लेस्ड, ओ माय गॉड, सोने पे सुहागा। पर आपने लगाने के बाद इसको उतारना पनीर के पानी के साथ है, जिससे आपके फेस का ग्लो और बढ़ जाएगा। So I hope you like it.